श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। शारदीय नवरात्रि के पावन दिन चल रहे हैं और ऐसे में अगर कोई घर का ऐसा व्यक्ति हो जिसके भाग्य का उदय हो ही नहीं रहा हो, जिसके जीवन में बहुत ज़्यादा दुर्भाग्य है, जिसके जीवन में कोई भी सफलता उसको नहीं मिल पा रही है, या वो बहुत ज़्यादा परेशान रहता है, घर का कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा परेशान रहता है, दुख रहते हैं, दर्द रहते हैं, तकलीफ़ होती है जिसे, उसको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। आज का उपाय बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। मात्र दो लौंग फेंक आना और आपकी जो भी परेशानियां हैं वो माता रानी हर लेगी। ये इतना प्यारा उपाय है जो आपकी समस्याओं को दूर कर देगा। देखिए, नवरात्रि के दिनों में कई लोग व्रत करते हैं, कई लोग उपवास रखते हैं, कई लोग नाना प्रकार के मंत्रों का जाप करते हैं, कई लोग कुलदेवी की आराधना करते हैं, कई लोग अपने घर की इष्ट देवी की आराधना करते हैं। यदि आप घट स्थापना करते हैं, अगर किसी ने घट स्थापना नहीं करी, किसी ने कुछ भी नहीं करा, लेकिन नवरात्रि के कुछ उपाय अगर माता रानी के निमित्त अगर आप कर लेते हैं तो आपके सारे संकट दूर हो जाते हैं। तो इसीलिए देखो, आज का ये जो वीडियो है बहुत ज़्यादा खास होने वाला है और आज के इस पूरी वीडियो में हम बहुत ही प्यारे से तीन सुंदर उपाय के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला उपाय जो है वो दो लौंग से करना है और दो फूल से करना है। दूसरा जो उपाय है वो आपकी परेशानियों को हरने के लिए मात्र ग्यारह लौंग से करना है। और तीसरा जो उपाय है वो हल्दी से, फूल से आपको करना है। देखो, तीन उपाय होंगे जिसमें से एक कुल देवी का उपाय होगा जो कि सबसे ज़्यादा विशेष होने वाला है। ये उपाय आप नवरात्रि में कभी भी कर सकते हैं। देखो, विशेषकर जो तिथियां होती हैं, आज जैसे देखिए आज शुक्रवार है तो आज भी ये उपाय कर सकते हैं, नहीं नहीं तो आप ये उपाय सप्तमी पर भी कर सकते हैं, अष्टमी पर भी कर सकते हैं और नवमी तिथि पर भी कर सकते हैं। देखो, मतलब अब आपके पास जो भी दिन बचे हैं आप उसमें ये उपाय कर सकते हैं। किसी भी एक दिन कर सकते हैं। रविवार के दिन अष्टमी तिथि है तो आप रविवार के दिन भी ये उपाय कर सकते हैं। ये तीनों उपाय पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का प्रयास करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय माता दी सभी को लिखना है। जितने भी भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं सबको कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखना है। देखो, सबसे पहला उपाय, ये उपाय किसके लिए करना है? जिन लोगों का भाग्य का उदय नहीं हो पा रहा है, यानी कि अगर आपके घर में ऐसा कोई व्यक्ति है जो बहुत ही दुर्भाग्यशाली है, यानी कि उसके जीवन में किसी भी प्रकार की उसको सक्सेस नहीं मिलती, सफलता नहीं मिलती, कोई भी किसी भी काम में हाथ वो डालता है तो वो काम सफल हो ही नहीं पाता है, या जैसे कि बच्चे होते हैं जो एंट्रेंस एग्ज़ाम दे रहे हैं और वो सफल नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है, तो आपको सफलता के लिए, भाग्य को चमकाने के लिए, जीवन के दुर्भाग्य को दूर करने के लिए माँ की कृपा से आपके जीवन के दुर्भाग्य दूर हो जाएंगे। बहुत ही प्यारा सा उपाय है। देखो, आपको क्या लेना है समझना, दो फूल वाली लौंग लेनी है। देखो फूल वाली लौंग यानी कि खंडित लौंग नहीं होनी चाहिए, फूल होने चाहिए, ठीक है। फूल ऊपर के जो फूल होना चाहिए, ठीक है। दो फूल वाली लौंग लेनी है। लौंग माता रानी को बहुत ज़्यादा प्रिय है, तांत्रिक प्रयोगों में भी लौंग का प्रयोग करते हैं। लौंग जो है माता रानी की दिव्य शक्तियों को खींचने का काम करती है। तो दो लौंग आपको फूल वाली लेनी है, साथ में लेना है दो पुष्प, लाल रंग के गुड़हल के पुष्प। अब देखो यहाँ पर स्पष्ट रूप से बोला गया है गुड़हल के पुष्प, तो आपको गुड़हल के पुष्प यानी कि जो लिली के फ्लावर आते हैं ना, वो ही आपको लेना है। गुड़हल के पुष्प इतने प्रभावशाली होते हैं माता की शक्तियों को खींचने के लिए, माता को प्रसन्न करने के लिए। दो लौंग और दो लाल गुड़हल के पुष्प यानी कि आपके जीवन का भाग्य ये उदय करेंगे ही करेंगे। देखो ये दोनों चीज़ ले ली। अब आपको क्या करना है, आपके घर के आसपास कोई भी देवी का मंदिर हो, किसी भी देवी का मंदिर हो या देवी का मंदिर या देवी की मूर्तियां हो, साइड में हो, भले मूल देवी का मंदिर ना होते हुए साइड में देवी की प्रतिमा हो, वहाँ पर भी कर सकते हैं। नहीं तो आप देवी के मंदिर में जा करके ये उपाय कर सकते हैं। देखो मंदिर में ही जाना है जहाँ पर प्राण प्रतिष्ठित माता रानी बैठी हुई है। देखो करना क्या है समझना, देखो करना क्या है समझना। दो फूल वाली लौंग हाथ में रखना है, ठीक है। जैसे हाथ में रखोगे उसके बाद आपको ओम श्रीम नमः का जाप करना है। ओम श्रीम नमः, श्रीम क्या होता है, बीज मंत्र होता है महालक्ष्मी को प्रसन्न करने का। ओम श्रीम नमः का ग्यारह बार जप करना और दो लौंग जो है माता रानी के चरणों में अर्पित कर देना। जो भी लौंग माता रानी के चरणों में श्रीम का जाप करते हुए अर्पित करता है उसके धन के स्तोत्र खुलते हैं। अगर व्यापारी है, व्यापारी व्यापार ढंग से नहीं चल रहा है, नौकरी करता है व्यक्ति, नौकरी ढंग से नहीं चल रही है, तो उनको ये उपाय करना चाहिए। दो लौंग चरणों में रख देना, ठीक है। अब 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 जो दो गुड़हल के पुष्प, अब जो दो गुड़हल के पुष्प हैं उनको हाथ में रखना और आपकी जो भी मनोवांछित फल की इच्छा है, जो भी इच्छा है नवरात्रि में आप चाहते हैं कि माता रानी आपको ये पूरी करनी करनी है, वो आपको बोल करके ये दो गुड़हल के पुष्प जो हैं माता रानी की प्रतिमा पर अर्पित करवाना है। देखो आप खुद अर्पित नहीं कर सकते तो पुजारी जी को बोल देना, आपके हाथ के आपके निमित्त जो हैं वो भगवान को, माता रानी को चढ़ जाएंगे। आगे आपको बात समझ में स्पष्ट रूप से यही बोला है गुड़हल का पुष्प, तो गुड़हल का पुष्प ही लेना है, ठीक है। ये उपाय जो भी व्यक्ति नवरात्रि में करता है, नवरात्रि की दिव्य रात्रि, सप्तमी, अष्टमी, नवमी, साथ ही साथ शुक्रवार के दिन जो भी व्यक्ति करता है उसके भाग्य का उदय होता ही होता है। तो ये चुपचाप से ये उपाय करके आ जाना, आपकी किस्मत बदल जाएगी। देखिए अब हम बात करते हैं दूसरे उपाय की। जीवन में बहुत ज़्यादा कष्ट है, बहुत ज़्यादा बीमारियां हैं, घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जिससे बार बार बीमार वो पड़ जाता है, आप दवा करा करा कर थक गए हैं और आप चाहते हैं कि माँ की कृपा से उसकी जो बीमारी है उसके अंदर उसको शांति मिले, सुख मिले, साथ ही साथ जो उसके जीवन में जो तकलीफ है वो सब दूर हो जाए, तो आपको ये उपाय करना है। देखो, ये उपाय आपको करना है ग्यारह लौंग से, ठीक है। ग्यारह फूल वाली लौंग लेना, साथ में लेना है ग्यारह फूल। अब देखो यहाँ पर ग्यारह फूल आप गुड़हल के लाल पुष्प भी ले सकते हैं या गुलाब के पुष्प भी ले सकते हैं, लाल होने चाहिए पुष्प, ठीक है। ग्यारह लौंग ग्यारह फूल। अब आपको नाड़ी लेना है। नाड़ी कौन सी? वो मोली का जो धागा आता है ना, मोली का धागा आपको लेना है और इसके अंदर एक लौंग और एक गुड़हल, एक लौंग और एक गुड़हल, इस प्रकार से बांध करके आपको, इस प्रकार से बांध करके आपको एक माला का रूप दे देना है, माला तैयार कर लेना है। देखो वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, इस प्रकार से माला तैयार करना है। और जो भी बीमार व्यक्ति है उसे ही अगर वो ये उपाय करता है तो सर्वोत्तम होता है, नहीं तो घर का कोई भी व्यक्ति उसके निमित्त कर सकता है। माला बना लेना, बीमार व्यक्ति के हाथ में रखवा देना माला, और बीमारी दूर हो ऐसी कामना करवाना। और ये जो माला है आपको किसी भी कड़वे नीम के पेड़ के वहाँ पर अर्पित करके आ जाना है। मतलब डाली पर भी आप टांग सकते हो या आप नीचे रखना चाहो तो नीचे भी रख सकते हो, लेकिन डाली पर टांगते हो तो बहुत ही अच्छी बात है। कड़वे नीम के पेड़ के वहाँ पर महा मा, माता दुर्गा का वास नवरात्रि में होता है, आपको वहाँ पर यह रखना है। आपके जीवन के समस्त बीमारियों को दूर करने की माता रानी से प्रार्थना करना है। आपकी कुल देवी हो तो उनका नाम लीजिए, माँ दुर्गा का नाम लीजिए, उनसे प्रार्थना करें कि हमारे घर की ये बीमारी ये है, ये हमारे व्यक्ति की जो बीमारी है ये दूर हो जाए। ऐसी कामना करते हुए ये सुंदर सा उपाय नवरात्रि में बचे हुए ये चार दिनों में आपको करना है। देखो अब हम बात करते हैं अंतिम उपाय की, जो कि है तीसरा उपाय। ये उपाय विशेषकर है माता कुल देवी को प्रसन्न करने का। देखिए घर की अगर कुल देवी प्रसन्न नहीं होती है तो नाना प्रकार की परेशानियां उत्पन्न होती हैं, जिसमें से सबसे सर्वप्रथम होती है संतान से जुड़ी हुई। तो कुल देवी को प्रसन्न करना, कुल को आगे बढ़ाना, कुल को समृद्ध करना हमारी घर की कुल देवी का काम होता है, ठीक है। और हमारी कुल देवी को प्रसन्न करना हमें बहुत ज़रूरी होता है। तो इसीलिए अगर नवरात्रि में कुल देवी को आप कुल देवी के निमित्त कोई भी उपाय नहीं कर पा कर पाते हैं, जैसे हमने आपको बताया था ना पोटली वाला उपाय, बहुत सारे लोग नहीं कर पाते क्योंकि उसके अंदर सामग्री बहुत ज़्यादा थी। तो अगर आपने भी अगर वो कुल देवी का उपाय नहीं करा है तो आप ये उपाय कर सकते हैं। इस उपाय के लिए आपको एक फूल लेना है, ठीक है। गुड़हल का पुष्प ले लेना, गुलाब का पुष्प ले लेना, किसी का भी एक पुष्प आपको लेना है, ठीक है। साथ में आपको लेना है एक चुटकी हल्दी, मात्र एक चुटकी हल्दी, साथ में तांबे के पात्र के अंदर जल। देखो अब आपको क्या करना है, साथ में लेना है एक बेलपत्र और उसके साथ में लेना है एक लंबी बाती का दीपक। लंबी बाती का कुलदेवी के नाम का दीपक लगाएंगे, ठीक है। देखो करना क्या है, तांबे के पात्र के अंदर एक चुटकी हल्दी आपको डाल देना है, ठीक है। इसी के अंदर एक गुड़हल का पुष्प आपको डाल देना है, ठीक है। अब आपको जाना है नीम के पेड़ के यहाँ पर, ठीक है। कड़वे नीम का जो बड़ा पेड़ है ना, वहाँ पर जाना और आपको उत्तरमुखी हो करके एक बेलपत्र आपको ज़मीन पर जड़ में आपको रख देना है, ठीक है। जड़ में रख दिया, डंडे का हिस्सा आपकी साइड होना चाहिए। अब इसी बेलपत्र के ऊपर आपको ये जो जल है, हल्दी मिश्रित जल जो है, जिसके अंदर गुड़हल का पुष्प डाल रखा है, जिसके अंदर आपने लाल पुष्प डाल रखा है, वो आपको अर्पित करना है बेलपत्र के पत्ते के ऊपर ही। ओम एम रीम क्लीम चामुंडा विच्चे इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करते हुए ओम दुम दुर्गाय नमः इस मंत्र का जाप कर सकते हो। माता रानी के कोई भी मंत्र आते हैं आपको, उनका जाप आप कर सकते हो। साथ में आपको दीपक भी लगाना है। सबसे पहले दीपक जलाना, ठीक है, लंबी बाती का दीपक जलाना, उसके बाद ये क्रिया करना। उसके बाद जो भी व्यक्ति इस प्रकार से अर्पित करता है, कुल देवी का स्मरण करना, कुल देवी के मंत्र आते हो तो कुल देवी का स्मरण करना, अंत में कुल देवी से जो भी आपकी इच्छा हो वो आपको बोल देना है। ये उपाय सूर्यास्त के पहले पहले ही होता है, ध्यान रखना। अंत में आपकी जो भी इच्छा है वो बोल देना, आपकी सारी इच्छा जो है वो कुल देवी प्रसन्न करेगी। ये उपाय बहुत ज़्यादा खास है। तो देखो, आज के इस पूरे वीडियो में हमने तीन सुंदर से उपाय के बारे में बात करी है। तीनों उपाय में से जो उपाय आपको लगता है आज, कल, परसों, नरसों, यानी कि शुक्र, शनि, रवि, सोम, ये चार दिन बचे हैं, चारों दिन में से जब आपकी इच्छा हो तब आप ये उपाय कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।